Mirzapur को देखने का एक तरीका ये भी है कि at the surface of it ये बहुत सारे मेल ईगो की कहानी दिखती है, लेकिन थर्ड सीजन तक आते आते बहुत ही फीमेल प्रोटैगनिस्ट भी कैसे रन कर रहे हैं, चाहे वो आ, Beena Tripathi का किरदार हो जो रसिका दुग्गल प्ले कर रही हैं, Golu Gupta का किरदार हो जिसे श्वेता त्रिपाठी कर रही हैं, त्यागी परिवार में भी महिलाएं, उनका भी एक थोड़ा सा you know उनकी मदर कैसे इंटरफियर कर रही है सब जगह फिर, और वो जो इश्ता कर रही हैं माधुरी यादव किरदार, वो तो है, तो वो भी एक पैरेलल चल रहा है कि सिर्फ वो मेल ईगो की टसल नहीं है।
हम्म। बीना हो। जी जी। हम्म हम्म हम्म। जब हम्म हम्म हम्म।
जरीना का किरदार वो भी थोड़ा सा शेड लेके आया कुछ इस बार।
जबकि आप आप देखिए, मतलब मुझे लगता है ये ना Mirzapur की लेखनी में आई थिंक ये खूबसूरती सीज़न वन से थी कि जो फीमेल कैरेक्टर्स हैं उनका भी जो ड्रामा है, लाइक फॉर एग्जांपल सीज़न वन में एक बहुत ही मेरा one of the favourite scenes है जो मुझे वो एक्टर भी बहुत ही पसंद है, जो वसुधा पंडित का रोल करती हैं शीबा जी।
अरे शीबा चड्ढा की बात कर रहे हैं हम लोग,
शीबा चड्ढा और राजेश जी, राजेश तेलंग मेरे one of the favourite actors हैं Mirzapur में, और वो किरदार भी।
राजेश तैलंग जी।
तो तो उसमें एक सीन है परचूनिया की दुकान पे कि एक एक मिडिल क्लास की Mirzapur की एक एक मिडिल क्लास माँ, अचानक से उनका बच्चा अगर उन्हें ये लगने लगा कि भाई अब वो थोड़ा हो गया एकदम बाहुबली टाइप, थोड़ी उसकी चलती है, तो वो कैसे उस पावर को एक्सरसाइज करेंगी, वो थोड़ी ना बंदूक चलाने लगेंगी।
हम्म।
तो उनका ये होता है कि भाई तुम, उनको अभी नया नया पता चला है कि मेरा बेटा कुछ उसकी हवाबाजी थोड़ी उसकी हवा बन गई है, तो वो कहती हैं कि वो जो किराने वाला परचूनिया है वो हमको इज्जत नहीं देता है, हमको अच्छा नहीं लगता, तुम चलोगे हमारे साथ? तो वो <laughs> इतना कमाल का खूबसूरत सीन है कि उनका इतने में ही काफ़ी है कि वो जो किराने वाला है वो हमसे इज्जत से बात करे, जो हम पूछ रहे हैं वो दे दें, हमें पंडिताइन पंडिताइन ना कहे, हमें भाभी जी करके पुकारे, बस उनका इतना ही है। तो ये कितनी एक खूबसूरत लेयर ऐड।
हम्म हम्म और काम भी बहुत अच्छा उन्होंने किया।
हाँ
वो जब मिलने जाती हैं जेल में रमाकांत पंडित से, गुड्डू से पहले जिस तरीके से उनका है, फिर बाद में इतना सब कुछ खोने के बाद।
जी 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 जी,
इनफैक्ट मैंने इस सीज़न को देखने के बाद भी मैसेज किया उनको कि मैम आपका काम बहुत बहुत कमाल, एंड तैलंग साहब का काम, हाँ।
बहुत सुंदर।
और उसमें जो सबसे फेवरेट सीन है सबका ही, जो Mirzapur फ्रेंचाइजी देखते हैं, जिसमें वो लंच कर रहे हैं
हम्म। <laughs>
और वो बगल में आके चाकू दिखाते हैं, फिर वो बंदूक निकाल के जो तमचियाते हुए लाते हैं।
और वो बंदूक निकाल, बहुत बढ़िया।